Hello everyone and welcome to Achieve IAS. My name is Akash Vijayaran और आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इंडिया की नई आर्कटिक पॉलिसी के बारे में। रिसेंटली आप लोगों ने सुना होगा कि इंडिया ने अपनी एक ड्राफ्ट आर्कटिक पॉलिसी को रिलीज़ किया है। आप लोगों ने The Hindu में, Indian Express में या फिर किसी और न्यूज़पेपर में डेफिनेटली इस बात को पढ़ा होगा। काफ़ी वाइड कवरेज जो है इस न्यूज़ को मिली थी। तो आज जो है हम इस वीडियो में इसी पॉलिसी के बारे में बात करेंगे कि क्या कुछ जो है इंडिया के एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स हैं जो इंडिया इस पॉलिसी के थ्रू अचीव करने की कोशिश करेगा। ठीक है, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को, इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो न्यूज़ में ये क्यों है, recently India drafted a new Arctic policy. India ने रिसेंटली अपनी एक न्यू आर्कटिक पॉलिसी को रिलीज़ किया जिसमें इंडिया ने अपने एम्स जो स्पेसिफाई किए तो उसमें आपके जो मेन थे वो थे आपके साइंटिफिक रिसर्च, then आपका sustainable tourism and the last is exploration of mineral oil and gas. ठीक है, तो यहाँ पे तीन आपके मेन ऑब्जेक्टिव्स यहाँ पर दिखाए, आपके एम्स दिखाए। ठीक है, फर्स्ट आपका साइंटिफिक रिसर्च, सेकंड है सस्टेनेबल टूरिज्म एंड थर्ड है exploration of mineral oil and gas. ठीक है, तो ये तीनों आपके यहाँ पर थे। देख लीजिए the diplomat का ये आर्टिकल है जिसमें बताया गया है India releases draft Arctic policy कि इंडिया ने जो है अपनी ड्राफ्ट आर्कटिक पॉलिसी को रिलीज़ किया। यहाँ पर जो है एक चाइना वाला फैक्टर यहाँ पर दिखाया हुआ है कि चाइना ने जो है अपनी आउटरीच आर्कटिक रीजन की तरफ थोड़ी बढ़ा दी, तो इस वजह से इस स्ट्रेटेजिक थ्रेट को काउंटर करने के लिए, इस बैलेंस को स्ट्राइक करने के लिए जो है इंडिया ने अपनी आर्कटिक पॉलिसी को इमीडिएटली रिलीज़ किया। तो अगर हम पॉलिसी के पर्टिकुलर्स की बात करें, डिटेल्स की बात करें, तो नोडल बॉडी यहाँ पर कौन है? तो नोडल बॉडी जो यहाँ पर आपकी बनाई गई है वो है आपका National Centre for Polar and Ocean Research. ये गोवा बेस्ड आपका एक इंस्टीट्यूशन है जो जिसका मेन आपका काम यहाँ पर होकर नोडल बॉडी का तो रहेगा ही रहेगा, साथ में आपका साइंटिफिक रिसर्च का जो काम होगा वो भी यहाँ पर आपका National Centre for Polar and Ocean Research के द्वारा जो है कैरी आउट किया जाएगा। और इस कोऑर्डिनेशन का जो काम होगा वो भी जो है आपका National Centre for Polar and Ocean Research के द्वारा किया जाएगा। तो प्लीज़ इसका नाम याद रखना, तीन चार बार मैं बोल चुका हूँ, तो इसका नाम याद रखने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी हो जाती है क्योंकि प्रीलिम्स में कई बार जो है आपसे डायरेक्टली ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो पहला ऑब्जेक्टिव है आपका साइंटिफिक स्टडी ऑफ आर्कटिक। ठीक है, जो हमने अपने स्टार्टिंग में ही तीन ऑब्जेक्टिव्स की बात की थी तो उसमें आपका पहला था ना साइंटिफिक रिसर्च, तो वही आपका यहाँ पर दूसरा नाम उसका लिखा हुआ है promoting scientific study of Arctic. Second है प्लानिंग एक्सप्लोरेशन एंड थर्ड है प्रमोटिंग आर्कटिक टूरिज्म। ठीक है, प्लानिंग एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोरेशन वही आपका exploration of oil and mineral, ठीक है, oil mineral and gases, and third आपका प्रमोटिंग आर्कटिक टूरिज्म। और अगर हम साइंटिफिक स्टडी की अगर बात करें ना, अगर प्राइमरली हम लोग साइंटिफिक स्टडी की बात करें तो आर्कटिक की साइंटिफिक स्टडी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि जो आर्कटिक और एंटार्क्टिक है वो आपकी इतनी सेंसिटिव जगहें हैं कि अगर छोटी से छोटी कोई हम अपना एक्शन करते हैं तो उसका जो अगर हमें कोई एक क्लियर इफेक्ट देखना है ना कि उसका क्या असर पड़ता है, तो वो हम लोग आर्कटिक और एंटार्क्टिक में बिल्कुल क्लियरली देख सकते हैं।
ठीक है, छोटे से छोटी चीज़ का जो असर अगर हम, अगर हमें ऑब्जर्व करना है तो हमको कहाँ जाना चाहिए, हमें आर्कटिक और एंटार्क्टिका में जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर जो है हम जाकर क्लियरली अपने एक्शंस का जो रिजल्ट आएगा वो देख सकते हैं। ठीक है, इस वजह से साइंटिफिक स्टडी आर्कटिक की काफ़ी जो है सिग्निफिकेंट हो जाती है। एक्सप्लोरेशन तो फिर है ही है, आज के ज़माने में अगर हम बात करें तो मिनरल, ऑयल एंड गैस इनके बिना तो कुछ काम चल ही नहीं सकता। आप कहीं पे भी जाएंगे दुनिया में, कहीं पे भी किसी भी चीज़ को एक्सप्लोर कर लो तो वहाँ पर एक एक्सपेक्ट उसका हमेशा ये देखा जाता है कि यहाँ पर ये oil, mineral and gas resources, मतलब रिसोर्सेज का कितना यहाँ पर जो है, कितना रिसोर्स रिच आपकी जगह है। ठीक है, एंड then then आपका आर्कटिक टूरिज्म, अब टूरिज्म भी जो है इनकरेज किया जाएगा, हॉस्पिटलिटी सेक्टर्स को यहाँ पर किया जाएगा ताकि नए नए एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ जो है उनको एनकरेज किया जाए। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है आपका कि आर्कटिक के बारे में बात करेंगे कि आर्कटिक है क्या। ठीक है, the Arctic is a polar region located at the northern most part of the earth. ये आपका पोलर रीजन है जो पूरी अर्थ के नदर्न एरिया में जो है आपका लोकेटेड है। The Arctic consist of the Arctic Ocean, adjacent seas and parts of Alaska. Alaska आपको पता होगा, जो हम यूएसए का अगर मैप देखते हैं तो यूएसए की जो पूरा मेनलैंड यूएसए है उससे थोड़ा सा अलग आपको अलास्का देखने को मिलेगा ऊपर की तरफ। ठीक है, तो इसमें आपका कौन कौन आता है, इसमें आपका आता है अलास्का जो कि यूएस का पार्ट है, then Canada, Finland, Greenland, Iceland, Norway, Russia and Sweden. ठीक है, तो ये सारे जो हैं, ये सारी आपकी कंट्रीज़ जो हैं आर्कटिक रीजन में आपका आती हैं। मैं आपको मैप में अभी दिखाऊंगा। ठीक है, land within the Arctic region has seasonally varying snow and ice cover. तो मैप में देख लीजिए, मैप में ये है आपका आर्कटिक रीजन। ठीक है, ये आपका सर्कल जो बन रहा है ना यहाँ पे, ये जो आपका सर्कल बन रहा है, मैं दिखाता हूँ हाईलाइट करके, वेट अ मिनट। ये जो सर्कल बन रहा है इसको हम बोलते हैं आर्कटिक रीजन पूरा। ठीक है, इसमें देख लीजिए आपका कौन कौन आ रहा है। रशिया है आपका, रशिया की बात हमने की थी ना अभी, नाम देखा था उसका। ठीक है, then Russia है, वेट जस्ट मिनट, फिनलैंड ये रहा, स्वीडन, स्वीडन ये रहा, Norway, Iceland, Greenland, Canada and आपका जो यूएसए का जो अलास्का वाला हिस्सा जो हमने बात की थी वो यूएसए का अलास्का वाला हिस्सा आपका ये रहा। ठीक है, तो मोस्टली आपकी यही कंट्रीज आती हैं। कितनी होगी आपकी, one two three four five six seven eight, eight countries जो हैं आपकी यहाँ पर हो गई। नॉर्थ पोल में आपका ये पड़ता है और जो मेन ओशन यहाँ पर है वो आपका आर्कटिक ओशन। तो नेक्स्ट है ecological impact of warming on Arctic. तो अगर आपको पता है क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, तो ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग का असर आर्कटिक पे क्या पड़ रहा है? सबसे मेन अगर हम बात करें, छोटे से छोटा बच्चा भी बता देगा कि ग्लोबल वार्मिंग का असर अगर हम बात करें आइस पे क्या पड़ेगा, गर्म होने का असर आइस पे पड़ता है क्या है।
क्या बढ़ता है कि आइस जो है वो पिघलनी स्टार्ट हो जाती है, उसका पानी बन जाता है। तो क्या आर्कटिक, क्या आर्कटिक में तो बर्फ़ ही बर्फ़ है, अगर ग्लोबल वार्मिंग होगी तो सी लेवल तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा ना, पानी बढ़ेगा आपका, ठीक है। तो राइजिंग सी लेवल जो है सबसे पहला आपको इकोलॉजिकल इंपैक्ट हमें देखने को मिलता है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। The loss of ice and the warming waters affect sea levels, salinity levels and current and precipitation patterns. तो ऐसा आपका कहा जाता है कि जिस दिन सी लेवल बढ़ने लगा तेज़ी से तो उस दिन पहले सबसे पहले कौन डूबेगा, इंडिया डूबेगा, क्योंकि इंडिया आपका एक पेनिनसुलर नेशन है। पता है आपको तीन जगहों से इंडिया जो है पानी से घिरा हुआ है। तो बहुत सारी जगह है जो हमारी कोस्टल एरियाज़ है, मुंबई, वेस्ट बंगाल के कोलकाता वाला जो आपका हिस्सा हो गया, देन अगर हम तमिलनाडु इन सब की बात करें तो इनका थोड़ा थोड़ा हिस्सा जो है आपका डूबना स्टार्ट हो जाएगा। श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका तो शायद बिल्कुल आप कह सकते हैं ग्लोबल मैप से ही डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है। तो वो अभी एक बात की बात है, लेकिन पॉसिबल है, पॉसिबिलिटी पूरी पूरी है। बेशक बात की बात है, काफ़ी साल लग जाएंगे, हो सकता है अपने जीवन काल में हम देख भी ना पाएँ ये सब, हमारी आने वाली जो जनरेशन होंगी वो देख सकती हैं, ठीक है। लेकिन होना ज़रूर है अगर हमने इसी लेवल पर ये अपनी एक्सप्लोइटेशन को कंटिन्यू रखा तो। देन डिटोरेशन ऑफ टुंड्रा, जो आपका टुंड्रा रीजन है उसका डिटोरेशन आपका डेफिनेटली होता है, ठीक है। जो वाइल्ड फायर्स हैं वो बढ़ने के चांसेस हैं, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग अगर हो रही है, अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो उससे वाइल्ड फायर बढ़ जाएंगी आपकी, ठीक है। Tundra tundra found in regions north of the Arctic Circle and south of the Antarctic Circle, ठीक है। तो ये आपके आर्कटिक सर्कल और एंटार्क्टिक सर्कल का जो बीच का जो एरिया होता है ना उसको हम बोलते हैं टुंड्रा रीजन, ठीक है। ये आपका पूरा एक ट्री रेस्ट रीजन होता है, काफ़ी सुंदर है ये। मेरा पर्सनली काफ़ी मन करता है कि मैं टुंड्रा रीजन को जाऊँ कभी देखूँ, पर जा नहीं सकता अभी फ़िलहाल, कभी मौका मिला तो जाएंगे ज़रूर, ठीक है। ये पिक देख लीजिए आप टुंड्रा रीजन की, कितनी अच्छी लग रही है देखने में, है ना, अच्छी है ना। Then threat to biodiversity, biodiversity तो थ्रेट है ही है। कैसे? क्योंकि वहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं, जो पक्ष मतलब लोग नहीं, जो आपके रहने वाले वहाँ पर जीव जंतु हैं, फ्लोरा एंड फोना है, वो किस चीज़ से अडेप्टेड है? वो अडेप्टेड है जैसा वहाँ का नेचुरल एनवायरनमेंट है, ठीक है। अब अगर हम अपनी एक्टिविटीज़ की वजह से उस एनवायरनमेंट को चेंज कर देंगे तो वो लोग जिस चीज़ से अडेप्टेड है अब उनको प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी ना होनी, क्योंकि वो लोग तो नेचुरल एनवायरनमेंट से अडेप्टेड है ना। वहाँ पर वो लोग राइजिंग टेम्परेचर या फिर पानी में रहना, इन सब चीज़ों से वो लोग अडेप्टेड नहीं है। तो थ्रेट टू बायोडाइवर्सिटी ये आपका एक काफ़ी इमीडिएट कॉज है। देन एक एक्सटिंक्शन ऑफ इंडिजीनियस कल्चर्स, अगर हम बात करें आर्कटिक में तो आर्कटिक में आपकी आर्कटिक में आपकी फोर्टी इंडिजीनियस ग्रुप्स जो है रिसाइड करते हैं, ठीक है। Forty at least forty different indigenous group जो है आपके रिसाइड करते हैं। तो अगर वहाँ पर जाकर इतना ह्यूमन इंटरफेरेंस बढ़ेगा जाकर, तो जो कल्चर वहाँ का इतना इंडिजीनियस कल्चर है, जो वहाँ का इतना ट्रेडिशनल कल्चर है, रिच कल्चर है, उस पर हमें थ्रेट देखने को मिलेगा। Increasing human encroachment with its attendant stresses will only aggravate this impact and upset of a fragile balance. ठीक।
तो कमर्शियल इंपॉर्टेंस क्या है आर्कटिक की? अब हमने आर्कटिक के बारे में बात कर ली, आर्कटिक से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हमें ग्लोबल वार्मिंग से देखने को मिल रही है उसके बारे में बात कर ली। तो आर्कटिक की कमर्शियल इंपॉर्टेंस क्या है, क्या हमें इसकी कमर्शियल इंपॉर्टेंस देखने को मिलती है? क्योंकि हम देख रहे हैं कि इतने सारे देश जो है अपनी आर्कटिक पॉलिसी रिलीज़ कर रहे हैं, तो ऐसा है क्या यहाँ पे, ऐसा क्या फ़ायदा हो जाएगा उनको जो ऐसा कर रहे हैं? सबसे पहला है एबिडेंट रिसोर्सेज, रिसोर्सेज के भरमार है यहाँ पर, रिसोर्सेज की भरमार है, एबिडेंट रिसोर्सेज यहाँ पर आपके प्रेजेंट हैं। The opening of Arctic presents huge commercial and economic opportunities, particularly in shipping, energy, fisheries and mineral resources. तो आपके इन सारी जगहों पर जो है काफ़ी रिच आपका हमें एक रिसोर्स, एक एनवायरनमेंट देखने को मिलता है आर्कटिक में, ठीक है, चाहे आपका वो शिपिंग का हो, एनर्जी का हो, फिशरीज़ का हो, मिनरल रिसोर्सेज का हो, ठीक है। Then commercial navigation, the northern sea routes, it is a shipping lane connecting the North Atlantic to the North Pacific through a short polar arc, which could revolutionize the prospects of trade in Russia and Scandinavian countries. तो यहाँ पर जो आपका, आप चोक पॉइंट इसको कह सकते हैं, ठीक है, जैसे आपको नॉर्दर्न सी रूट हो गया तो ये आपको काफ़ी सिग्निफिकेंट हो सकता है, जो कि आपका जो ट्रेड प्रोस्पेक्ट्स है ना रशिया से होते हुए जो गुजरते हैं, या फिर आपके स्कैंडिनेवियन कंट्रीज जो हैं आपकी, ठीक है, वहाँ से ट्रेड रूट को काफ़ी जो है एनहेंस कर सकते हैं। It is approx forty percent shorter than the than via the Suez Canal और sixty percent shorter via the Cape of Good Hope. तो ये जो रास्ता आपका है ना नॉर्दर्न सी रूट का, तो ये आपका अगर हम बात करें तो स्विस कैनल से फोर्टी परसेंट शॉर्टर है। मतलब अगर हम स्विस कैनल से जाएँ हमें सौ किलोमीटर का सौ किलोमीटर का रास्ता तय करना पड़ता है, तो अगर हम यहाँ से जाएंगे नॉर्दर्न सी रूट से तो हमें सिर्फ और सिर्फ साठ किलोमीटर का रास्ता तय करना पड़ेगा, मतलब चालीस परसेंट का हमें यहाँ पे फ़ायदा हो जाएगा। और वही अगर हम केप ऑफ गुड होप से ट्रैवल करेंगे तो केप ऑफ गुड होप में अगर हमें सौ किलोमीटर का समय लगता है, सौ किलोमीटर का रास्ता हमें तय करना होता है, तो वहीं अगर हम यहाँ से जाएंगे तो हमें जो है फोर्टी किलोमीटर का रास्ता सिर्फ तय करना होगा, मतलब डिस्टेंस कम हो जाएगा और इससे हमारा टाइम बचेगा और टाइम is money, तो अल्टीमेटली हमें काफ़ी फ़ायदा इससे हो सकता है। तो इश्यूज़ क्या क्या हैं यहाँ पर, ठीक है, सबसे पहले नेविगेशन कंडीशंस। जो नेविगेशन कंडीशंस हैं वो काफ़ी यहाँ पर एक्सट्रीम है, ठीक है, पता है ना आपको डेंजरस कंडीशंस यहाँ पर रहती हैं, और सिर्फ समर में हम जा सकते हैं क्योंकि विंटर में तो यहाँ पर आपका इतना स्नोफॉल हो जाता है, यहाँ पर इतने आपको आइस शीट्स देखने को मिलेंगी कि नेविगेशन बहुत ही ज़्यादा एक तरह से इम्पॉसिबल ही हो जाता है। Lack of deep water ports, a need for ice breakers, ठीक है, यहाँ पर आपके डीप वाटर पोर्ट्स इतने हैं नहीं, ठीक है, आइस ब्रेकर्स की यहाँ पर ज़रूरत है। Then shortage of workers trained for polar conditions, ठीक है, जो वर्कर्स यहाँ पर काम कर सके हैं, जो यहाँ के यहाँ के लिए अडेप्टेड हैं, उनकी हमें यहाँ पर शॉर्टेज देखने को मिलती है। Then mining and deep sea drilling carry massive cost and environmental risk, ठीक है, एनवायरमेंटल रिस्क काफ़ी रहते हैं। Unlike Antarctica, the Arctic is not a global common and there is no over overarching treaty that governs it, ठीक है। तो अंटार्कटिका की तरह यहाँ पर जो आपका आर्कटिक वाला रीजन है वो ग्लोबल कॉमन गुड नहीं है, तो अंटार्कटिक की प्रोटेक्शन के लिए हमें ट्रीटी देखने को मिल जाती है, कई सारी ट्रीटी हमने देख रखी है जो अंटार्कटिका की प्रोटेक्शन के लिए साइन हो चुकी हैं, लेकिन आर्कटिक के लिए हमें ऐसी कोई ट्रीटी देखने को नहीं मिलती। तो इसकी वजह से इसके चांसेस बढ़ जाते हैं कि इसका कमर्शियल यूज़ के लिए, अपने स्ट्रेटेजिक गेन्स के लिए जो है एक्सप्लोइटेशन काफ़ी ज़्यादा किया जा सकता है। तो ये एक डर जो है हमारे मन में होना चाहिए हमेशा से। देन कॉन्फ्लिक्ट ओवर आर्कटिक, तो आर्कटिक को लेकर कॉन्फ्लिक्ट्स क्या हैं? Russia, Canada, Norway and Denmark have put in overlapping claims for extended continental shelves and the right to sea board sea bed resources. तो यहाँ पर क्या है, जो कंट्रीज आपकी यहाँ पर लोकेटेड है ना, जो आपकी आर्कटिक रीजन में आती हैं, तो उसमें से रशिया, कनाडा, नॉर्वे और डेनमार्क की अगर बात करें तो उन्होंने जो है अपने टेरिटोरियल क्लेम्स यहाँ पर लगाए हुए हैं कि जो जितने भी सी बेड रिसोर्सेज यहाँ पर है उन पर हमारा हक है। जो हमारे जो ये यहाँ पर आपका आर्कटिक ओशन है, ठीक है, यहाँ तक हमारे टेरिटोरियल वाटर्स आते हैं, हमारे यहाँ यहाँ हमारे यहाँ तक क्या आते हैं, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स आते हैं, उनका ये कहना है। तो इस वजह से जो है यहाँ पर आपके कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने को मिलते हैं। Russia is the dominant power with longest Arctic coast line, half the Arctic population and a full fledged strategic policy. तो रशिया यहाँ पर आपका डोमिनेंट पावर है क्योंकि रशिया की जो कोस्ट लाइन है वो सबसे बड़ी हमें जो आर्कटिक रीजन में देखने को मिलती है। जो आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन हमें देखने को मिलती है वो यहाँ पर आपकी रशियन पॉपुलेशन होती है, ठीक है। The claiming the N S R falls within its territorial waters, उनका ये कहना है कि जो आपका एन एस आर वाला जो सी लेन है वो जो है रशिया के टेरिटोरियल वाटर्स में पड़ता है। तो इस वजह से जो है यहाँ पर रशिया अपनी डोमिनेंस, अपनी हेजमनी को यहाँ पर स्थापित करना चाहता है। Russia has also activated its northern military bases, refurbished its nuclear armed submarine fleet and demonstrated its capabilities including through an exercise with the China in the eastern Arctic. तो ये हमने रशिया की बात कर ली। अब बात करते हैं चाइना के। अब चाइना का जो इनिशिएटिव है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, अब चाइना उसको बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, उसको बढ़ाकर कहाँ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, आर्कटिक रीजन की तरफ। और जो सिल्क रूट काफ़ी फेमस सुना होगा आपने, जो बच्चे पढ़ रहे होंगे उन्होंने सिल्क रूट के बारे में सुना होगा। तो अब क्या कर रहा है वो, एक पोलर सिल्क रूट बनाने की कोशिश कर रहा है इसी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू, ताकि वो आर्कटिक रीजन में अपनी आउटरीच को बढ़ा सके और वहाँ पर जाकर जो है अपनी, आप कह सकते हैं, अपना वर्चस्व स्थापित कर सकें, ठीक है। तो चाइना तो हर जगह ही है, चाइना कहीं पर भी देख लीजिए, चाइना जो है हर जगह अपनी आउटरीच को बढ़ा रहा है। और अगर एक पीसफुल कंट्री, एक डेमोक्रेटिक कंट्री अगर चाइना होता तो हमें इतनी प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है, हम कोई बात नहीं, चलो ठीक है जो कर रहे हैं ठीक है। लेकिन चाइना क्या है, एग्रेसिव कंट्री है। चाइना जो है अपने मतलब के लिए सब कुछ करता है, किसी भी देश को चाइना से नुकसान हो ही सकता है, पूरे वर्ल्ड पीस को चाइना से नुकसान हो सकता है। तो चाइना जो है खतरे वाली बात यहाँ पर है। तो इंडिया के इंटरेस्ट की बात करें तो इंडिया के क्या इंटरेस्ट जो है आर्कटिक में है, तो सबसे पहले आपका environmental interest, India extensive coast line makes it vulnerable to the impact of Arctic warming on ocean currents. तो एनवायरमेंटल इंटरेस्ट इंडिया का है, जैसे कि मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले कि जब सी लेवल बढ़ेंगे तो सबसे पहले जो डूबने वाला देश होगा आपका वो आपका इंडिया होगा, क्योंकि इंडिया जो है एक पेनिनसुलर आपका नेशन है। तो इस वजह से एनवायरमेंटल इंटरेस्ट जो है वो इंडिया का क्लियरली आपको यहाँ पर आपको, आपको दिख जाएगा, ठीक है। एनवायरमेंटल इंटरेस्ट आपका हो गया। Then Arctic research will help India's scientific community to study melting rates of Himalayan glacier. Himalayan glacier की स्टडीज़ के लिए जो है आपका आ, आ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है, ठीक है। Then scientific interest, research stations, research station India ने जो है अपना आर्कटिक रीजन में खोल रखे हैं, ठीक है। आपका हिमाद्री के नाम से एक जो रिसर्च स्टेशन है वो खुला हुआ है इंडिया का आर्कटिक वाले रीजन में, ठीक है। हिमाद्री नाम याद रखना, हमने एंटार्क्टिका में भी खोल रखे हैं और आर्कटिक में भी खोल रखे हैं। तो आर्कटिक में जो नाम है वो है आपका हिमाद्री, ठीक है। तो प्लीज़ इसका नाम याद रखें, ये 2007 में खोला गया था, ठीक है। साइंटिफिक इंटरेस्ट आपका है। Then India has two other observation in Kongforsten and Gruvebadet in Norway, ठीक है। तो studying Himalayan glaciers, Himalayan glaciers की स्टडी जो है वो आपकी आर्कटिक पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट तो है ही है, ठीक है। चाइना का इन्फ्लुएंस हमें कम करना है, क्योंकि जहाँ पर इंडिया की आउटरीच नहीं है वहाँ पर क्या कोशिश करता है चाइना कि वहाँ पर मैं पहले पहुँच जाऊँ और जो है इंडिया के जो चांसेस हैं, जो प्रोस्पेक्ट्स हैं, उनको बिल्कुल ही मार दूँ। तो इस वजह से चाइना के इन्फ्लुएंस को काउंटर करने की जो है हमें ज़रूरत है। तो एक स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट आपका ये हो गया, ठीक है। The strategic implications of an active China in the Arctic and its growing economic and strategic relationship with Russia are self-evident and need close monitoring. और इस समय आपका क्या हो रहा है कि इंडिया की जो दोस्ती है वो अमेरिका के साथ ज़्यादा बढ़ रही है, वेस्टर्न कंट्री से ज़्यादा बढ़ रही है। तो ये बात रशिया को पसंद नहीं आ रही है। तो रशिया की और चाइना की दोस्ती बढ़ रही है, और रशिया तो हमारा इतना अच्छा दोस्त रह चुका है। तो मैं तो कई बार बोल चुका हूँ कि हमें रशिया के साथ अपनी दोस्ती को रिवाइव करने की ज़रूरत है, क्योंकि रशिया और इंडिया की जो पार्टनरशिप है, जो फ्रेंडशिप है ना, वो टाइम टेस्टेड है। टाइम के साथ रशिया ने हमारा बहुत साथ दिया है, बहुत दोस्ती हमारे साथ रशिया की रही है हमेशा से, हमारे हमें वेपन्स में बहुत ज़्यादा मदद उन्होंने की है हमेशा से। तो हमें जो है अपनी डिप्लोमेसी के थ्रू रशिया के साथ अपनी दोस्ती को बना कर रखना चाहिए। हमें ऐसा कोई मौका नहीं देना चाहिए चाइना को कि वो रशिया के साथ अपनी पार्टनरशिप को जो है अपग्रेड कर ले। आर्कटिक काउंसिल मेंबरशिप, तो since 2013 India has had observer status in the Arctic Council. जो आर्कटिक काउंसिल आपकी एक रीजनल काउंसिल है, वहाँ पर जो है इंडिया के पास एक ऑब्जर्वर स्टेटस है, तो उसकी मेंबरशिप को जो है स्ट्रेंथन करने के लिए इंडिया के पास एक काफ़ी स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट रहेगा। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा कि क्या है इंडिया की आर्कटिक पॉलिसी, क्या कुछ जो है इंडिया इसके थ्रू गेन और अचीव करने की कोशिश कर रहा है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए thank you so much. Subscribe Achieve IAS and join us on Telegram. Thank you.